काशिपूर SDM ने कुंडेशवरी छेतर में चल रहे अवैत खनन को लेकर चापे मारी की जहाँ पुलिस ने चापे मारी के दोरान अवैत खनन में लिप्त वहानों को जब करते हुए खेत की नपाई करने के निड़ेश दिये हैं बतारे के कुंडेशवरी छेतर में अवैत खनन की लंबे समय से शिकायत मिल रही थी जिसको लेकर पिकेट भी लगाई गई है लेकिन इसके बावजूद भी खनन बुकने का नाम नहीं ले रहा था अवैत खनन की सूचना मिलते ही काशिपूर SDM गोरब कुमार ने राजेश भी भी भाग की टीम के साथ मिलकर अजीदपूर छेतर में चापे मारी की जहां SDM ने अवैत खनन करते हुए एक डंपन और ट्रेक्टर टॉली साहिट अन्य भाहनों को जब्त किया है जिसके चलते SDM ने राजेश भी भी भाग की टीम को खेतों करने के निर्देश दिया है SDM कोरब कुमार ने बताया कि पेरमाई के बाद खेत स्वामियों पर जुमाना लगाया जाएगा साथ ही उन्होंने बताया कि खनन 15 जून से बंद कर दिया गया है लेकिन खनन माफिया खनन करने से बाज नहीं आ रहे हैं तबहरा जीदपूर चेत्र में आज खनन पर चाप मारा गया और अवेद खनन करते हुए एक डंप और पस्ट्रॉल्यों भूजब्त किया गया है इसके लावा अवेद खनन के शेत्र में नपाई की कारवई भी भी इस तरीके से जो है अवेद खनन पर पूरी तरीके से लो जो है बाजन आ रहा हूं अवेद खनन कर पते नदर आरहा हूं क्या है इसके लिए एक लेज तस्हान बंख karma कारवई कर रहा है और जहापर अवेद खनन पाई की कारवाई भी करवा है तो खनन कब LE इसके बज़े जाओशल दस भी ठीभी Euro अब किस तरीकी की कारवाई अमल में लाई जागी हो किस तरीकी के निर्देश दिये जाना है इन पर विती सम्मत कारवाई की जाएगी, जुर्माने की कारवाई की जाएगी, नपाई के बाद कावेद खरन पा जाता है तो उन तोर खित मालिकों पर भी जुर्माना लगाए जाएगी